दोस्तों, यहाँ पर चाहत के साथ शान सोते रहते हैं और उसके कुछ देर बाद नंदिनी का कॉल आता है। उसके बाद शान से नंदिनी कहती है, अगर कृषि को बचा सकते हो तो बचा लो, कृषि का आज नाम नाम सत्य होने वाला है। उसके बाद शान बहुत तेज़ी से दौड़ते हैं और अपने कार के पास जैसे पहुंचते वैसे पुलिस स्टेशन से उनको कॉल आता है और पुलिस स्टेशन से कहते हैं कि नंदिनी जेल से फ़रार हो चुकी हैं। उसके बाद शान काफ़ी तेज़ी से गाड़ी चलाते हैं और शेखावत के घर पे पहुंचते हैं और सिक्योरिटी गार्ड से उनकी नोक झोंक होती है और उनको अंदर जाने नहीं दिया जाता है। फिर उसके बाद उसके बाद अस्मिता आ जाती है। अस्मिता कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो शान, मैंने तुमसे कहा है ना नहीं आना है ना, तो फिर क्यों तुम ऐसा कर रहे हो। फिर उसके बाद शान कहते हैं कि कृषि कहाँ है, मुझे उसे देखना है, वो ठीक है कि नहीं है। नंदिनी जेल से भाग गई है और वो कृषि के साथ कुछ भी कर सकती है और मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ, कृषि को एक बार देखना चाहता हूँ। फिर उसके बाद शान कहते हैं एक बार मुझे दिखा दो और फिर मैं चला जाता हूँ। फिर शेखावत कहते हैं ठीक है मैं देख के आता हूँ, तुम्हें उससे मिलने की इजाज़त नहीं है। शान दौड़ के शेखावत को धक्का देते हैं और कृषि के कमरे में पहुंच जाते हैं। कृषि बेड पर सोई रहती है और फिर शान अस्मिता से मिन्नतें करने लगते हैं, कहते हैं कि आज की रात मैं क्या कृषि के साथ बिता सकता हूँ। शान अस्मिता से बार बार मिन्नतें करने लगते हैं और अस्मिता शेखावत की तरफ देखती हैं और फिर उसके बाद कहती हैं नहीं तुम यहाँ से चले जाओ। उसके बाद शेखावत कहते हैं कि तुम यहाँ से चले जाओ, मैं अपनी पत्नी और बच्चे का ख्याल रख सकता हूँ। उसके बाद शान कहते हैं कि नंदिनी जेल से भाग गई है, उसकी जान खतरे में है। फिर शेखावत कहते हैं कि आप यहाँ से चले जाइए अभी और इसी वक्त आप यहाँ से चले जाइए, कृषि यहाँ पर पूरा सुरक्षित है, शेखावत ऐसा कहते। फिर उसके बाद शान बाहर चले जाते हैं और अपने कार के पास खड़े होकर ऊपर देखते हैं। फिर कुछ देर में ही कॉल आता है जो कि चाहत का कॉल रहता है और चाहत घबराई हुई रहती है और कहने लगती है पापा मेरे पास जल्दी आ जाओ, मुझे बहुत डर लग रहा है। उसके बाद शान कुछ देर वहाँ पर खड़े रहते हैं कृषि के घर के बाहर। फिर उसके बाद वो गाड़ी में बैठ के चले जाते हैं। अचानक से फिर जैसे ही जाते हैं वैसे अस्मिता विंडो के पास आती है और देख के काफ़ी मायूस हो जाती है और थोड़ा रोने लगती है। शान के जाने के बाद एक येलो कलर की कार आती है जो कि उसमें निवेदिता रहती है और निवेदित निवेदिता के पास एक बड़ा सा सूटकेस होता है। उसके बाद वो येलो कलर टैक्सी चली जाती है। निवेदिता धीरे धीरे निवेदिता घर के अंदर आती है और बेल रिंग करती है। अस्मिता को लगता है कि शान फिर से आ गए हैं, लेकिन शान नहीं आए रहते हैं। जैसे दरवाज़ा खोलती है और निवेदिता रहती है।
अस्मिता कहती हैं कि आप, और उसके बाद निवेदिता कहती है कि मुझे कृषि की बहुत याद आ रही थी, इसके लिए मैं थोड़ा मिलने के लिए उससे आ गई। और उसके बाद जब वो पूछती हैं कि ये सूट, अस्मिता पूछती है कि सूट के इसमें क्या है, तो वो बोलती है कि आपका जो कपड़ा था वो आप घर पे वहीं पर छोड़ के आ गई थी, तो मैं सोचा कि मैं जा रही हूँ तो साथ में लेके आ जाता हूँ। उसके बाद वो अस्मिता को सूटकेस दे देती है, सूटकेस अस्मिता खाली कर देती हैं, तो फिर निवेदिता जल्दी से जाके वो सूटकेस लेके आ जाती है। और फिर उसके बाद निवेदिता अस्मिता से कहने लगती है कि मैं एक बार क्या फिर से कृषि से मिल सकती हूँ, और वो कृषि के रूम में जाती है उस सूट के साथ में, सूटकेस के साथ में। निवेदिता अस्मिता के सामने थोड़ी नाटक करने लगती है तबीयत ख़राब होने का, और फिर कहती है अस्मिता से पानी लेके आ जाओ। अस्मिता पानी लाने जाती है और जैसे ही अस्मिता जाती है वहाँ से वैसे ही कृषि को एक दवा सूंघा देती है बेहोशी का, और फिर फटाफट सूटकेस में उसे डाल लेती है और वहाँ से निकलने निकलने लगती है बिना बताए। अचानक से फिर फिर अस्मिता आ जाती हैं और निवेदिता से कहने लगती हैं कि तुम बिना बताए जा रही हो, और फिर उनसे सवाल जवाब करने लगती हैं कि सूटकेस इतना भारी है कि तुमसे उठ नहीं रहा है, तुम ऐसे खींच क्यों रही हो। तो फिर वो कहती है कि ये मेरा थोड़ा बीपी हाई हो जाता है तो कमर में दर्द होता है, इधर उधर फिर नाटक बहाने बताने लगती है और फिर उसे जाने दिया जाता है। उसके बाद निवेदिता को एक कॉल आता है जो कि नंदिनी कॉल की रहती है और उनको कहती है कि आप जल्दी से कृषि को लेके आइए और अपनी मोनी को लेके जाइए, जो कि नंदिनी उनकी बेटी मोनी को किडनैप करके रखती है और इनको भेजती है किडनैप करने के लिए कृषि को। उसके बाद अस्मिता काफ़ी खुश होती हैं और मनोमन कहती हैं कि कृषि इतनी अच्छी है, कृषि का इतना प्यार कि निवेदिता जैसी औरत को भी उसने बदल के रख दिया है। और फिर वो कृषि के रूम में जाती हैं और कृषि को एक गुड़िया रहती है जिससे निवेदिता उसको कवर से ढक देती है और अस्मिता उसको ठीक से देखती नहीं है, जैसे कमरे के दरवाजे पर पहुंचती है और वहाँ से ही उसे देख के लौट जाती है। और मनोमन शान को कोसती हैं, कहती हैं कि एक इंसान धरती पर कभी सुधर नहीं सकता, चाहे धरती पर भगवान आ जाए। अस्मिता जैसे ही चद्दर उठाती है या कृषि को देखने के लिए, वैसे ही फिर शेखावत का बेटा आ जाता है और कहता है कि मम्मी मुझे काफ़ी ज़्यादा खांसी आ रही है और मुझे नींद नहीं आ रही है। तो फिर अस्मिता बोलती है कि मैं तुम्हें दवाई दे दूँगी, आपको नींद भी आ जाएगी और आपकी खांसी भी चले जाएगी। फिर उसके बाद कृषि का दरवाज़ा बंद करके अस्मिता चली जाती हैं और इधर निवेदिता सूटकेस में कृषि को बंद करके लेके आती है और नंदिनी को दे देती है। उसके बाद निवेदिता नंदिनी से पूछने लगती है कि बच्चे के साथ तुम करोगी क्या।
फिर उसके बाद नंदिनी कहती है, देखो ना कि इस कलयुग में भी कृष्ण खुद ही कंस के पास आ गए हैं। और कहती है, इस बार कंस की नहीं, कृष्ण की हार होगी। उसके बाद नंदिनी कहने लगती है, और लाया कौन की कृष्ण को यहाँ पर, कि कृष्ण की सगी दादी। और नंदिनी कहती है, वाह, मज़ा आ गया।